ओके, वेलकम है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Study Edushino पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं राजा रवि वर्मा के बारे में। तो राजा रवि वर्मा के बात करने से पहले आप इतना जान लीजिए, ये जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आर्ट स्टूडेंट के लिए। यानी कि अगर आप tgt, pgt, net, JRF की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा, क्योंकि ये जो जो टॉपिक है ये एग्जाम में पूछा जाता है, यानी कि एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। क्योंकि राजा रवि वर्मा chitrkala के पितामह कहलाते हैं। ठीक है, राजा रवि वर्मा जो है chitrkala के पितामह कहलाते हैं, पिता नहीं पितामह कहलाते हैं। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो राजा रवि वर्मा के बारे में एक एक चीज़ हम लोग समझेंगे और आप जो है साथ ही साथ नोट्स बनाते चलिए, क्योंकि जब आप नोट्स बनाएंगे तो आप जो है उसको रिवीजन कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप साथ ही साथ नोट्स बना लीजिए, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ये बेनिफिशियल रहेगा। सबसे पहले देखेंगे इनका जन्म कहाँ हुआ था। तो राजा रवि वर्मा का जन्म हुआ था केरल में। केरल का एक गांव पड़ता है किलिमन्नूर, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। केरल का एक गांव पड़ता है किलिमन्नूर, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। और ये 24 किलोमीटर दूर, 24 मील दूर है त्रिवेंद्रम से। तो त्रिवेंद्रम से 24 मील दूर पड़ता है किलिमन्नूर, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। और कब हुआ था? 29 अप्रैल 1848 को हुआ था। तो 29 अप्रैल 1848 को इनका जन्म हुआ था। ये 1848 है, ना कि 1948, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऑप्शन में 1948 भी देते हैं। तो 29 अप्रैल 1848 को राजा रवि वर्मा का जन्म हुआ था, किलिमन्नूर में हुआ था। किलिमन्नूर कहाँ पड़ता है? गांव है, केरल का एक गांव है, वहां पर इनका जन्म हुआ था। ठीक है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। देखिए राज, जो राजा रवि वर्मा थे, इनका जो संबंध था वो राजकीय वंश वंश के थे ये, यानी कि राजकीय वंश से इनका संबंध था, यानी कि इनके घर के जो टर्म्स थे वो राजघराने से संबंधित थे, यानी कि इनके घर का आना जाना राजघराने से था। इस वजह से इस वजह से इनकी जो शिक्षा दीक्षा थी, यानी कि ये अच्छी, मतलब कहने का मतलब ये है कि शुरू से ही ये मतलब अच्छे घर से थे, तो इस वजह से इनकी जो शिक्षा दीक्षा थी, जो एजुकेशन थी, वो संस्कृत भाषा में हुई थी। यानी इनके घर वालों ने संस्कृत भाषा में इनकी एजुकेशन दिलाई थी, लेकिन इनका जो मन था वो संस्कृत भाषा में बिल्कुल नहीं लगता था। इनका सारा मन किसमें लगता था? चित्रकारी में इनका सारा मन लगता था। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि चित्रकारी में इनका मन लगने की वजह से इन्होंने आगे चल के चित्रकारी में ही अपना कैरियर बनाया। तो इस तरीके से ये अब देखा जाए इनको कोई भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन इनके पास नहीं थी, यानी कि chitrkala के chitrkala की जो शिक्षा है उन्होंने किसी भी संस्था से नहीं ली थी, यानी किसी भी कॉलेज से, किसी भी संस्था से इन्होंने chitrkala की शिक्षा नहीं ली थी। लेकिन फिर भी ये चौदह साल तक आते आते ये पूरी तरीके से chitrkala में सिद्धहस्त हो गए थे, यानी कि पूरी तरीके से निपुण हो गए थे। यानी कि चौदह वर्ष तक जब ये हुए, चौदह वर्ष के जब ये हुए थे तो ये जो है chitrkala में जो है पारंगत हो चुके थे। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। देखिए जो chitrkala के प्रति जो इनका रुझान था वो जो बचपन से ही था। एक कहानी से मतलब इससे पता चलता है कि एक बार क्या होता है, इनके जो चाचा थे, क्या नाम था चाचा का, राज राज वर्मा, ठीक है, चाचा का नाम क्या था? राज वर्मा था। एक मिनट लिख देते हैं, राज वर्मा, ठीक है। तो राज वर्मा जो है एक बार चित्र बना रहे थे। किसका चित्र बना रहे थे? भगवान विष्णु का चित्र बना रहे थे, ठीक है, विष्णु का चित्र बना रहे थे, ठीक है। अब वो कहीं पर उनको कुछ काम होता है तो वो उठ के चले जाते हैं। तो जब राजा रवि वर्मा ने उनको चित्र को देखा, वो अधूरा चित्र था, तो उन्होंने जो चित्र बाकी रह गया था उसको पूरा किया और साथ में उसके साथ एक गरुड़ का भी चित्र बना दिया। किसका चित्र बनाया? गरुड़ का भी चित्र बना दिया। तो इस तरीके से जब उनके चाचा ने ये इस चित्र को देखा तब उनको पता चला कि राजा रवि वर्मा इतनी अच्छी चित्रकारी करते थे, करते हैं। और वो इस चित्र को देख कर के बहुत ज़्यादा खुश हुए, बहुत ज़्यादा क्या है अभिभूत हो गए, ठीक है, बहुत ज़्यादा मतलब सरप्राइज हो गए, बहुत ज़्यादा वो खुश हुए, ठीक है। तो इस तरीके से ये कहानी से पता चलता है कि राजा रवि वर्मा को जो जो मतलब इंटरेस्ट था चित्रकारी के प्रति, आर्ट के प्रति, तो वो स्टार्टिंग से ही था। और ये जो स्टार्टिंग में जो chitrkala बनाते थे, किस पद्धति में बनाते थे? तंजौर पद्धति में बनाते थे। यानी कि राजा रवि वर्मा जो जब शुरुआत में चित्र बनाना इन्होंने स्टार्ट किया था तो तंजौर पद्धति से ही इन्होंने स्टार्टिंग की थी, क्योंकि उनके जो चाचा थे वो भी तंजौर पद्धति से बनाते थे और इनके चाचा का भी इनके ऊपर बहुत ही गहरा असर पड़ता है, ठीक है। देखा गया है जब फैमिली में कोई चीज़ अगर होती है तो उसका असर बच्चों पर भी पड़ता है, ठीक है। तो इस तरीके से कि राजा रवि वर्मा पर जो है उन मतलब जो है उनके चाचा का भी गहरा असर पड़ता है। फिर एक बार होता क्या है कि जो उनके चाचा थे, यानी कि एक बार उनके चाचा जो जो नरेश थे, कहाँ के जो नरेश, ये जो श्रावण कोर, कोर के जो नरेश थे, उनके सामने राजा रवि वर्मा की उन्होंने बहुत तारीफ़ की। यानी कि राज वर्मा ने, उनके चाचा राज वर्मा ने श्रावणकोर के नरेश के सामने राजा रवि वर्मा की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की, ठीक है। तो इस तरीके से नरेश के साथ इनकी एक भेंट होती है। कब भेंट होती है आपको सन भी याद रखना, अठारह सौ बासठ में, ठीक है। तो 1862 में, 1862 में जो नरेश के साथ इनकी भेंट होती है, किस, कौन से नरेश? श्रावणकोर के जो नरेश है उनके साथ इनकी भेंट होती है। तो जब उनकी मुलाकात उनके साथ होती है तो नरेश ने क्या किया, राजा ने क्या किया, उनको एक कलर्स का डिब्बा पकड़ा दिया और वो उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो गई, ठीक है। यानी कि राजा रवि वर्मा को तो मानो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल गई, सुनहरा अवसर मिल गया अपनी कला को प्रदर्शित करने का, अपने अंदर की जो आ, आ, मतलब आर्टिस्ट आर्टिस्ट जो था, उनके अंदर का जो आर्टिस्ट वाला जो क्वालिटी थी, ठीक है, तो उसको उनको एक मौका मिल गया सबके सामने रखने का। तो इस तरीके से उन्होंने उन कलर्स से बहुत अच्छे अच्छे चित्र बनाए जिसको देख करके राजा जो वहाँ के जो नरेश थे वो भी जो है बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये भी वहाँ रहने लगते हैं। और जो है एक बार होता क्या है कि जो ये नरेश थे, यानी कि जो ये नरेश श्रावणकोर के जो नरेश थे, उन्होंने ब्रिटिश चित्रकार थियोडोर जैनसन को अपने यहाँ बुलाते हैं, ठीक है, अपने यहाँ आमंत्रित करते हैं। किस लिए आमंत्रित करते हैं कि अपने राजघराने के जो चित्र बनवाने के लिए और अपने खुद के चित्र बनाने के, यानी कि व्यक्ति चित्र बनाने के लिए थियोडोर जैनसन को अपने राजमहल में आमंत्रित करते हैं। और ये भी उनके लिए, यानी कि ये भी जो राजा रवि वर्मा के लिए एक जो है अपॉर्चुनिटी मतलब सिद्ध होती है कि इस तरीके से उन्होंने जो है वेस्टर्न में, यूरोपीय कला में थियोडोर जैनसन से सीखा। हालाँकि जो थियोडोर जैनसन जो थे उन्होंने उनको मतलब स्पेशली सिखाया नहीं था, बस उनको देखने का मौका दिया था कि आप देख करके अगर सीखना चाहें तो सीख सकते हैं। मतलब उन्होंने कोई खास कर उनको सिखाया नहीं, उनको कह कह दिया कि अगर चलिए देखना चाहते हैं तो देख के अगर सीख पाए तो सीख लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से उनका जो रुझान था वो अंग्रेजी जो कला है उसके प्रति उनका बढ़ता गया। यानी कि जाहिर सी बात है जब चीज़ें नई चीज़ें मिलती हैं तो उसके प्रति उनका रुझान क्या है, बढ़े गई है कि कोई भी एक कलाकार हो तो जब वो नई चीज़ देखता है तो वो नई चीज़ के प्रति वो आ, उनका जो इंटरेस्ट है वो बढ़ता चला जाता है। तो इस तरीके से उन्होंने यूरोपीय शैली में भी चित्र बनाए, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि जो है अब अब देखते हैं पॉइंट भी इसके देख लेते हैं। तो आरंभ में उन्होंने कैसे स्टार्ट की थी, तंजौर पद्धति से शुरुआत की थी, यानी कि जो स्टार्टिंग की थी तंजौर पद्धति से की थी। तंजौर शैली में उन्होंने उनके जो गुरु कौन थे, अलागिरी नायडू थे। यानी कि तंजौर पद्धति जो उन्होंने सीखी थी उनके गुरु कौन थे, अलागिरी नायडू थे। आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। अगर पूछा जाए तंजौर पद्धति में तंजौर पद्धति में जो उनके गुरु कौन थे तो अलागिरी नायडू थे। और बाद में जो है उन्होंने त्रिवेंद्रम के दूसरे जो चित्रकार रामास्वामी से भी उन्होंने चित्रकारी सीखी है, ठीक है। तो तंजौर पद्धति में अलागिरी नायडू और रामास्वामी दोनों आपको ध्यान रखना है। आगे हम बात करेंगे तो यूरोपीय शिक्षा किससे ली थी, तो थियोडोर जैनसन से उन्होंने शिक्षा ली थी, ठीक है। जॉनसन लिखा है क्या, जैनसन, ठीक है। तो थियोडोर जैनसन से उन्होंने यूरोपीय कला की शिक्षा ली थी। तो एक बार होता क्या, अठारह सौ तिहत्तर में, अठारह सौ तिहत्तर में चेन्नई में एक शिल्पशाला थी, तो उसके जो एक मेंबर थे जिनका नाम क्या था, चेस्ट मट, ठीक है। क्या नाम था, चेस्ट, चेस्ट मट था। एक मिनट लिख देते हैं, चेस्ट मट नाम था। तो उनकी इनसे भेंट होती है, चेस्ट मट से इनकी भेंट होती है, तो उन्होंने इनके चित्र को देखा, यानी कि राजा रवि वर्मा के चित्र को देखा, तो वो बहुत ज़्यादा इनसे प्रभावित होते हैं। यानी कि चेन्नई के शिल्पशाला के ये मेंबर थे, अधिष्ठाता थे चेस्ट मट जो थे, तो उन्होंने राजा रवि वर्मा के चित्रों को देखा, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा इनसे जो है बहुत ज़्यादा इनसे क्या कहते हैं इंस्पायर होते हैं, बहुत ज़्यादा इनसे जो है देखकर प्रभावित होते हैं। फिर उन्होंने अपनी प्रदर्शनी के लिए, यानी कि चेन्नई प्रदर्शनी के लिए इन्होंने चित्र बनाने के लिए राजा रवि वर्मा से कहा। तो प्रथम प्रदर्शनी इनकी कब लगी थी, तो अठारह सौ तिहत्तर में मद्रास में, यानी कि चेन्नई में प्रथम प्रदर्शनी राजा रवि वर्मा की लगी थी, ठीक है। तो इस तरीके से इनकी प्रथम प्रदर्शनी आपको याद रखनी है अठारह सौ तिहत्तर। एक बार इन्होंने नायर महिला का चित्र बनाया था, क्या नाम था उसका, नायर महिला, जो अपने बालों में, नायर महिला नाम था, तो नायर महिला का एक चित्र बना, बनाया जो अपने बालों में चमेली की लर को गूंथ रही थी, यानी कि नायर महिला जो बालों में चमेली की लर को गूंथते हुए एक चित्र बनाया जिसकी प्रशंसा बहुत ज़्यादा हुई, यानी कि यानी कि ये इतना अच्छा चित्र था तो इसकी तारीफ बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से उस समय जो गवर्नर थे तो उनके हाथ उनको स्वर्ण पदक भी मिला था, यानी कि गोल्डन गोल्ड मेडल भी इनको मिला था। तो नायर महिला सर में चमेली, यानी कि बालों में चमेली की लर गूंथते हुए, जिसकी वजह से इनका जो है, इनकी बहुत ज़्यादा ख्याति होती, बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि होती है और इस चित्र पे उनको जो है स्वर्ण पदक भी प्राप्त हुआ था। तो इस तरीके से उन्होंने बहुत से चित्र बनाए, बहुत से अच्छे अच्छे चित्र बनाए, जिसकी वजह से इनको आज भी याद किया जाता है। अब हम देखेंगे इनके चित्रों की मांग इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी, इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी, ये चित्रों को अपने पूरा नहीं कर पा रहे थे, यानी कि लोगों को, लोगों तक अपने चित्रों को पहुंचा नहीं पा रहे थे। तो इस तरीके से इन्होंने लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना की। किसकी स्थापना की? लिथोग्राफी, ये लिथो है, ठीक है, लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना की और किसकी हेल्प से की थी? माधव राव की सहायता से, यानी कि माधव राव की सहायता से लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना उन्होंने की। कहाँ की थी? घोट कोपर में की, जो मुंबई का उपनगर है, ठीक है। तो मुंबई के उपनगर घोट कोपर में, कोपर में लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना राजा रवि वर्मा ने की। किसकी सहायता से? तो माधव राव की सहायता से की। कब की थी? अठारह सौ चौरानबे। तो आपको सन भी साथ साथ में याद रखने हैं। तो अठारह सौ चौरानबे में लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना राजा रवि वर्मा ने घोटकोपर में की थी। क्यों की थी? क्योंकि इतने ज़्यादा इनके चित्रों की डिमांड बढ़ गई थी, जिसकी वजह से ये पूरा नहीं कर पा रहे थे, तो इनको सलाह दी किसी ने, तो इस वजह से इन्होंने लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना की और उसके बाद उन्होंने बहुत से चित्र इससे छापे, ठीक है। तो इस तरीके से घर घर में इनके चित्रों का विकास हुआ, घर घर में इनके चित्र फेमस होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, भारतीय कैलेंडर का विकास भी किया इन्होंने, भारतीय कैलेंडर का भी इन्होंने विकास किया। अब ये शुरू, अभी आपको मैंने बताया था कि इन्होंने स्टार्टिंग जो की थी वो तंजौर शैली में की थी, तैल माध्यम में चित्रकारी सबसे पहले उन्होंने की थी। तो तैल माध्यम के इनके गुरु कौन थे? अलागिरी नायडू थे, याद रखिएगा। तैल माध्यम के इनके गुरु कौन थे? अलागिरी नायडू थे। और यूरोपीय शैली के जो, जो गुरु थे वो कौन थे? आ, क्या कहते हैं, जैनसन थे, ठीक है। तो थियोडोर जैनसन जो है यूरोपीय शैली के थे और तंजौर शैली के कौन से हो जाएंगे? अलागिरी नायडू हो जाएंगे। तो तैल माध्यम में अग्रदूत यानी कि तैल माध्यम में भारत में सबसे पहले चित्रकारी करना किसने शुरू की थी? तो राजा रवि वर्मा ने ही शुरू की थी। तो अब आगे क्या पॉइंट है, सर्वप्रथम स्वर्ग व नर्क, यानी कि सबसे पहले स्वर्ग और नर्क से रिलेटेड जो चित्र बनाए थे वो इन्होंने बनाए थे। अब हम बात करेंगे, देखिए 1904 में, 1904 में होता क्या है, ब्रिटिश सरकार ने इन्होंने मतलब चित्र बनाए थे, तो 1904 में उनको केसरी हिंद की इनको पदवी मिलती है, केसरी हिंद की इनको खिताब मिलता है। किसने दिया था? ब्रिटिश सरकार ने दिया था। तो 1904 में, 1904 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा इनको केसरी हिंद का जो है खिताब मिलता है। इसके बाद ही इनके आगे राजा नाम लग जाता है, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बताया था इनका जो रियल नेम था रवि वर्मा था। और अब जो 1904 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा इनको केसरी हिंद की उपाधि मिलती, केसरी हिंद का सम्मान मिलता है, खिताब मिलता है।
उसके बाद इनके नाम के आगे क्या शब्द जुड़ जाता है? राजा शब्द जुड़ जाता है। उसी के बाद से ये क्या कहलाए? राजा रवि वर्मा कहलाए। आपको ये भी याद रखना है, चित्रकारों का राजकुमार राजा रवि वर्मा को कहा जाता है, यानी कि पूछा जाए चित्रकारों का राजकुमार किसे कहा जाता है तो राजा रवि वर्मा को चित्रकारों का राजकुमार कहा जाता है। प्रिंट मेकिंग कलाकार भी ये माने जाते हैं, यानी कि राजा रवि वर्मा किसमें आते हैं? प्रिंट मेकिंग कलाकार में आते हैं, इनको चित्रकारों का राजकुमार कहा जाता है। इनको जो राजा शब्द जो जुड़ा था केसरी हिंद की पदवी के बाद जुड़ा था, जो किसने दिया था? ब्रिटिश सरकार ने दिया था। 1880 में पूना प्रदर्शनी में इनको कौन सा पदक मिला था? गायकवाड़ का पदक मिला था, यानी गायकवाड़ स्वर्ण पदक इनको मिला था। तो 1880 ईस्वी में पूना प्रदर्शनी में गायकवाड़ स्वर्ण पदक मिला था। इनके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री जो फिल्म बनी हुई है रंग रसिया, ठीक है, यानी कि राजा रवि वर्मा के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनी हुई है रंग रसिया, जिसके जो है निर्देशक कौन है? केतन मेहता है। केतन भगत नाम रखिएगा, केतन मेहता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे हम देखेंगे देवी देवताओं का चित्रण इन्होंने तैल माध्यम से किया है, यानी कि देवी देवताओं का जो चित्रण इन्होंने किस माध्यम से किया है? तैल माध्यम से किया है। 1873 में ड्यूक ऑफ बकिंघम ने इनको चित्रों को खरीदा था, ठीक है। 1873 में एटीन, 1873 में इनके चित्रों को ड्यूक ऑफ बकिंघम ने खरीदा था। क्यों खरीदा था? यानी कि इनके चित्रों को प्रोत्साहित करने के लिए, इनकी हौसला अफजाई करने के लिए, इनको प्रोत्साहन देने के लिए ड्यूक ऑफ बकिंघम ने इनके चित्रों को खरीदा था। कौन सा चित्र इसमें था? शकुंतला का दुष्यंत के नाम पत्र, यानी कि ये बहुत फेमस चित्र है कि शकुंतला का दुष्यंत के नाम जो चित्र है ड्यूक ऑफ बकिंघम ने खरीदा 1873 में, इनको प्रोत्साहन देने के लिए, इनको मार्गदर्शित करने के लिए, इनको इनकी हौसला अफजाई करने के लिए इनके चित्र को खरीदा था। और ये जो चित्र था इनका पहला पौराणिक चित्र था, ठीक है, इनका जो चित्र था ये पहला पौराणिक चित्र था। और ये यथार्थवादी कलाकारों की श्रेणी में इनको रखा गया है, यानी कि इनको यथार्थवादी कला की श्रेणी में रखा गया है। तो इनके देखिए आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर कोई इंसान है तो उसके कुछ प्रशंसक भी होते हैं और कुछ आलोचक भी होते हैं। तो कह, बहुत लोगों का कहना था, यानी कि जो उनके प्रशंसक थे तो उन्होंने कहा इनके में सौंदर्य, इनके में सृजना, मतलब बहुत जो इनके प्रशंसक थे तो उन्होंने ये भी कहा कि इनके जो चित्र थे बहुत खूबसूरत थे, सौंदर्य से भरे हुए थे। लेकिन कुछ चित्रकारों ने, कुछ कला समीक्षकों ने ये भी कहा, जैसे कि ई वी हैवेल ने कहा कि इनके चित्रों में काव्यात्मकता का अभाव है, यानी कि इसमें काव्यात्मक गुण का अभाव है। इसमें मतलब रियलिटी तो रियलिटी है, लेकिन इसमें जो इन्होंने खूबसूरती को दर्शाने की तो कोशिश की है, यानी सुंदरता को दर्शाने की कोशिश की है, लेकिन वो दर्शा नहीं पाए। तो इस तरीके से ई वी हैवेल ने कहा कि इनके चित्रों में काव्यात्मकता का अभाव है। पूछा जाए कि किसने कहा कि ई वी, किसने कहा कि राजा रवि वर्मा के चित्रों में काव्यात्मकता का अभाव है, तो ई वी हैवेल ने कहा।
दूसरे हैं डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी, उन्होंने क्या कहा कि राजा रवि वर्मा के चित्र में एक रंग इतने हल्के लगे हुए हैं, इतने लाइट कलर का यूज़ किया है कि जिससे कि विषय का पता ही नहीं चल पाता कि ये कौन किस विषय पे इन्होंने चित्र बनाए हैं। ठीक है, तो फिर से सुनिए, आनंद कुमार स्वामी ने कहा कि इनके चित्र में इतने हल्के कलर्स का यूज़ हुआ, इतने हल्के रंगों का यूज़ हुआ है जिसकी वजह से पता ही नहीं चलता कि इनके चित्रों का विषय क्या है। ठीक है, और उन्होंने ये भी कहा कि इनके जो चित्र थे राज दरबार और राजघरानों या हवेलियों तक ही सीमित रह गए, यानी कि जो हवेली थे, यानी कि ये तो राजघराने से संबंधित थे ही, तो इनके जो चित्र थे राजघरानों से के अंदर ही सीमित रह गए। इनका मतलब जो बाहर की जो जनता थी, जो बाहर की जन जनसाधारण जो लोग थे, इनके चित्रों का प्रभाव उनके ऊपर नहीं पड़ा। तो इस तरीके से कुछ आलोचक भी थे और कुछ प्रशंसक भी थे। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, महाराणा प्रताप की मूछें किसने बनाई? तो राजा रवि वर्मा ने। ठीक है, महाराणा प्रताप की मूछें किसने बनाई? राजा रवि वर्मा ने बनाई। तो कुछ चीज़ें हम लोगों को और देखनी है कि ये रंगों का यूज़ बहुत अच्छे से करते थे, बहुत अच्छी तरीके से रंग लगाते थे कि एक बार इनसे पूछा गया, एक ने इनसे पूछा कि आप अपने रंग को किस तकनीकी से, किस माध्यम में बनाते हैं, किस माध्यम में मिलाते हैं, तो उन्होंने इसका आंसर क्या दिया, कोई इसकी खास तकनीकी नहीं, कोई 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 इसकी खास रीति नहीं, बस मैं अपने हृदय से, अपने मस्तिष्क से रंगों को मिलाता हूँ और वो चीज़ें बन जाती हैं। ठीक है, यानी कि पूछा का कोई मतलब कोई ख़ास टेक्निक है, कोई ख़ास जो रीति है, कोई पद्धति है, कोई स्टाइल है कि किस स्टाइल में किस उससे बन मिलाते हैं, तो उन्होंने कहा कि इसकी कोई ख़ास मतलब कोई ख़ास पद्धति नहीं है, वो अपने मस्तिष्क का इस्तेमाल करके, अपने हृदय का इस्तेमाल करके वो इन रंगों को मिलाते हैं और रंग वो जो है बन जाते हैं। तो इस तरीके से बहुत सी चीज़ें इनके बारे में हैं। इनका जो, इनकी जो मृत्यु हुई थी वो कब हुई थी? तो सेकेंड अक्टूबर, तो इनकी मृत्यु आपको याद रखना दो अक्टूबर 1906 में इनकी मृत्यु हुई थी, यानी कि सेकेंड अक्टूबर को गांधी जी का जन्म हुआ था, दो, दो अक्टूबर को गांधी जी का जन्म हुआ था और राजा रवि वर्मा का दो अक्टूबर को निधन हुआ था। तो 1906 आपको याद रखना है। तो ये जो दो अक्टूबर 1906 को एक महान कलाकार इस दुनिया से चले जाते हैं। अब आपको ये चीज़ें, कुछ और चीज़ें ध्यान रखनी है, वो पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। जो इनके चित्रों का जो विषय होता था, जो इनके चित्रों की जो विषय होता था वो कैसा होता था? भारतीय होता था। मैंने बताया यूरोपीय ढंग से करते थे, ठीक है। तो इनके चित्रों का जो विषय होता था वो कैसा होता था? भारतीय, यानी कि उसकी जो वेशभूषा होती थी वो कैसी होती थी? भारतीय होती थी, लेकिन वो यूरोपीय पद्धति में इसको बनाते थे। यानी पूछा जाए कि इनकी वेशभूषा भारतीय होती थी, यानी इनके चित्रों की वेशभूषा भारतीय होती थी और इनकी जो तकनीकी होती थी वो कैसी होती थी? यूरोपीय तकनीकी होती थी। तो ये चीज़ आपको दोनों चीज़ ध्यान रखनी है, इसको आपको मिक्स नहीं करना है कि वेशभूषा भारतीय और तकनीकी जो है यूरोपीय तकनीकी से ये बनाते थे।
इस तरीके से हम लोगों ने आज राजा रवि वर्मा के बारे में पढ़ा, उनके बैकग्राउंड के बारे में पढ़ा, उन्होंने chitrkala के प्रति क्या योगदान दिया वो पढ़ा, उनको किस किस नाम से बुलाया जाता वो पढ़ा, और सेकेंड वीडियो में हम लोग उनके चित्रों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, अगर आपको मेरे चैनल से, मेरे वीडियो से ज़रा भी हेल्प मिली हो तो मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। ठीक है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।